जय माता दी दोस्तों, World Best Magic में आपका हार्दिक स्वागत है। कैसे हैं आप सब, ये बताने के लिए कमेंट बॉक्स में जय माता दी जरूर लिखें। दोस्तों, हर साल फाल्गुन मास के कृष्ण पक्ष की चतुर्दशी तिथि को महाशिवरात्रि का पर्व मनाया जाता है। मान्यता है कि इस दिन भगवान शिव और माता पार्वती जी का विवाह हुआ था, इसीलिए इस पर्व को हर साल शिव भक्त बहुत ही धूमधाम के साथ मनाते हैं। महाशिवरात्रि के दिन शिव जी के भक्त श्रद्धा और विश्वास के साथ व्रत और उपवास भी रखते हैं और पूरे विधि विधान से शिव पार्वती की पूजा करते हैं। इसके अलावा मान्यता ये भी है कि महाशिवरात्रि के दिन शिव जी पहली बार शिवलिंग के रूप में प्रकट हुए थे। शिव का प्रकट्य ज्योतिर्लिंग यानी अग्नि के शिवलिंग के रूप में हुआ था और इसी दिन पहली बार शिवलिंग की पूजा ब्रह्मा और विष्णु ने की थी। दोस्तों, महाशिवरात्रि के दिन शिव पूजा करने से समस्त संकट दूर हो जाते हैं। इस व्रत के पुण्य प्रताप से विवाहित महिलाओं को सौभाग्य की प्राप्ति होती है, वहीं कुंवारी लड़कियों को मनचाहे वर की प्राप्ति होती है। साथ ही घर में सुख समृद्धि और खुशहाली भी आती है। तो चलिए जान लेते हैं कि साल 2024 में महाशिवरात्रि का व्रत किस दिन रखा जाएगा और इसकी पूजा का शुभ मुहूर्त क्या रहेगा। तो दोस्तों, चतुर्दशी तिथि की शुरुआत 8 मार्च 2024 की रात को नौ बजकर सत्तावन मिनट पर शुरू हो रही है और चतुर्दशी तिथि की समाप्ति 9 मार्च 2024 की शाम छः बजकर सत्रह मिनट पर होगी। तो शिवरात्रि की पूजा रात में होती है, इसमें उदया तिथि को देखना जरूरी नहीं होता है। इसीलिए इस साल शिवरात्रि का व्रत 8 मार्च 2024 दिन शुक्रवार को रखा जाएगा और निशिता काल पूजा का शुभ मुहूर्त रात बारह बजकर सात मिनट से लेकर रात बारह बजकर पचपन मिनट तक रहेगा और व्रत पारण करने का शुभ समय 9 मार्च को सुबह छः बजकर सैंतीस मिनट से लेकर दोपहर तीन बजकर अट्ठाईस मिनट तक रहेगा। चलिए जान लेते हैं कि शिव पूजा में कौन सी पांच चीज़ों का इस्तेमाल नहीं करना चाहिए। दोस्तों, भगवान शिव की पूजा में कभी भी हल्दी सिंदूर का इस्तेमाल नहीं करना चाहिए। इसके अलावा शंख से भी कभी भी शिव पूजा नहीं करनी चाहिए। भगवान शिव की पूजा में कभी भी तुलसी का पत्र नहीं चढ़ाना चाहिए। इसके अलावा शिव पूजा में कभी भी केतकी का फूल नहीं चढ़ाना चाहिए, क्योंकि केतकी के फूल को भगवान शिव ने श्राप दिया था। दोस्तों, सभी लोगों को महाशिवरात्रि के दिन हो सके तो व्रत और उपवास जरूर रखना चाहिए। हो सके तो इस दिन निर्जला या फिर फलाहारी व्रत धारण करें और ब्रह्म मुहूर्त में उठकर स्नान आदि करके शिव पार्वती का स्मरण कर व्रत का संकल्प लें और स्वच्छ वस्त्र धारण करें।
इसके बाद शिव मंदिर जाएं या फिर घर पर ही पूजा करें। यदि आप शिव मंदिर जा रहे हैं तो शिवलिंग का जलाभिषेक अवश्य करें, साथ ही पंचामृत से भी स्नान कराएं। इसके बाद शिव जी को भांग, धतूरा, फल, फूल, मदार का फूल, बेलपत्र आदि अर्पित करें, धूप दीप जलाएं। साथ में शिव चालीसा या शिव स्तोत्र का पाठ अवश्य करें। अंत में शिव जी की आरती करके विधिवत पूजा को संपन्न करें और प्रदोष काल में पुनः स्नान करके शिव पूजा अवश्य करें और रात में आरती करके फलाहार करें। दोस्तों, महाशिवरात्रि के दिन रात्रि जागरण करने का विधान है, साथ में रात के चारों पहर में पूजा करने का विधान है। इसके बाद अगले दिन सुबह स्नान कर पूजा कर किसी ब्राह्मण को दान दक्षिणा देने के बाद अपना व्रत खोलना चाहिए। तो दोस्तों, ये जानकारी आपको अच्छी लगी तो कमेंट में जय माता दी ज़रूर लिखें और अगर आपका कोई सवाल है तो उसे कमेंट बॉक्स में अवश्य पूछ लें और इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।